सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ Classes के यूट्यूब चैनल पर। हाँ जी, थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा। अप्रैल महीने की ड्यू डेट क्या है थ्री बी की, इसे लेकर काफ़ी कंफ्यूजन आ रहा है, काफ़ी लोगों की कॉल्स मेरे पास आ रही है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि भाई अप्रैल की थ्री बी की ड्यू डेट है क्या, इंटरेस्ट कैसे माफ़ होगा, लेट फीस कैसे माफ़ होगी और कब तक माफ़ होगी। तो यहाँ पर देख लीजिए ध्यान से कि भाई अप्रैल 2021 की जो थ्री बी की डेट है वो 20 मई 2021 ही है, इसमें कोई चेंजेस नहीं हुआ। यही एक्चुअल ड्यू डेट है, यही एक्सटेंडेड ड्यू डेट है, इस डेट में कोई चेंज नहीं हुआ। अरे सर क्या बात कर रहे हो, डेट तो बढ़ गई थी। मैंने कहा भाई देखो डेट नहीं बढ़ी है, इन्होंने क्या बोला है कि अगर आप अपनी थ्री बी आप फाइल कर देते हो कुछ दिनों बाद तक तो हम तुम्हारी लेट फीस वेव ऑफ कर देंगे और हम आपका इंटरेस्ट वेव ऑफ कर देंगे। तो यहाँ पर ड्यू डेट यही है, लेकिन subject to late fees and interest waiver notification. तो इस ड्यू डेट के साथ साथ हमें इन दो नोटिफिकेशन को पढ़ना होगा, जिससे हमें ये पता लग जाए कि भाई अगर हमने थ्री बी लेट फाइल करी तो हम पे इंटरेस्ट कितना लगेगा और लेट फीस कब तक माफ है। तो चलिए हम अप्रैल की बात कर रहे हैं। सर ये आप किसकी रिटर्न की बात कर रहे हो? भाई अप्रैल 2021 की रिटर्न की बात कर रहे हैं, अदर देन QRMP। किसकी बात कर रहे हैं? अदर देन QRMP। क्योंकि भाई जो व्यक्ति QRMP होगा उसकी तो थ्री बी मंथली जाती ही नहीं है, उसकी तो थ्री बी क्वार्टरली जाती है। तो हम उसकी बात कर रहे हैं अदर देन QRMP, जो QRMP में नहीं ले रखी। अब QRMP में नहीं ले रखी तो दो व्यक्ति हो सकते हैं। कौन से दो व्यक्ति हो सकते हैं? या तो जिसकी टर्नओवर 5 करोड़ से ऊपर है, ठीक है, या जिस व्यक्ति की टर्नओवर है तो 5 करोड़ से कम लेकिन उसने QRMP नहीं ले रखा। तो ये बात उन्हें ध्यान से सोचनी है कि उनकी अप्रैल की थ्री बी की डेट क्या है। तो चलिए आगे चलते हैं। आगे हमें ये पता लग गया भाई अप्रैल की थ्री बी की डेट है 20 मई, लेकिन यहां पर देखो ड्यू डेट क्या आ रही है अप्रैल की थ्री बी की 20 मई। लेकिन इन्होंने क्या बोला है भाई 5 करोड़ से ऊपर अगर आपकी टर्नओवर है तो अगर आप 20 मई को भरना भूल जाते हो, अगर आप 20 मई को फाइल करना भूल जाते हो तो कोई बात नहीं, हम तुमसे लेट फीस नहीं लेंगे, लेकिन ध्यान रखना 20 मई से ही इंटरेस्ट का मीटर चालू हो जाएगा। जिन लोगों की टर्नओवर 5 करोड़ से ऊपर है तो अगर कोई क्लाइंट आपके पास आता है, कहता है थ्री बी की तो डेट बढ़ गई, तो उसे बोल देना कि भैया थ्री बी की डेट बढ़ तो गई है लेकिन आपके ऊपर इंटरेस्ट का मीटर चालू हो जाएगा। तो यहां पर ध्यान रखना, अगर तुम्हारे पास आईटीसी है, ठीक है ना, अगर तुम्हारे पास थ्री बी में आईटीसी है तब तो कोई दिक्कत नहीं, तुम पर कोई इंटरेस्ट नहीं आएगा। लेकिन अगर तुम्हारी कैश में पेमेंट हो रही है तो उसकी रिटर्न आप 20 मई को ही फाइल कर देना, 21 मई को ही फाइल कर देना। अगर आप ऐसा नहीं करते हो तो आपको इस पीरियड के लिए 9% का इंटरेस्ट आपको देना पड़ेगा। और अगर आप 4 जून के बाद फाइल करोगे तो आपको 18% का इंटरेस्ट देना पड़ेगा। सर रही बात लेट फीस की, तो लेट फीस ध्यान रख लो भाई, लेट फीस अगर तुम्हारी टर्नओवर पांच करोड़ से ज्यादा है तो हम तुम पर चार जून तक कोई लेट फीस नहीं लगाएंगे, लेकिन ध्यान रखना हम तुम्हारे ऊपर इंटरेस्ट लगाएंगे। तो यहां पर इन दोनों नोटिफिकेशन को साथ में पढ़ना है कि भाई चार जून तक लेट फीस तो नहीं लगेगी, लेकिन चार जून तक इंटरेस्ट जरूर लगेगा अगर तुम्हारी टर्नओवर पांच करोड़ से ऊपर है। अब सर उनकी बात कर लेते हैं जिनकी टर्नओवर पांच करोड़ से कम है। भैया जिनकी टर्नओवर पांच करोड़ से कम है उनके लिए यहां पर इस बात को ध्यान में रखना, जिनकी टर्नओवर पांच करोड़ से कम है ये ध्यान में रखना। अप्रैल की बात कर रहे हैं हम, अप्रैल की बीस मई ड्यू डेट है, ड्यू डेट में कोई चेंज नहीं हुआ, लेकिन उन्होंने क्या कहा है, अगर तुम चार जून तक भरते हो तो हम तुमसे कोई इंटरेस्ट नहीं लेंगे, लेकिन अगर आप चार जून के बाद भरते हो तो चार जून से लेकर उन्नीस जून तक जो हम तुमसे इंटरेस्ट लेंगे वो भी नौ परसेंट लेंगे। तो अगर कोई व्यक्ति ये सोच रहा हो कि भाई मेरी टर्नओवर तो पांच करोड़ से कम है, तो भैया चार जून से पहले ही अपनी GSTR-3B फाइल कर देना, तो आपको इंटरेस्ट नहीं लगेगा। लेट फीस कब तक नहीं लगेगी भैया? लेट फीस कब तक नहीं लगेगी? उन्नीस जून तक। लेकिन अगर आप उन्नीस जून को फाइल करने जाते हो, अगर आप उन्नीस जून को फाइल करने जाते हो, लेट फीस नहीं मांगेगा कोई भी, लेकिन वो आपसे क्या मांगेगा, चार जून से लेकर उन्नीस जून तक का इंटरेस्ट मांगेगा, वो भी नौ परसेंट। तो सर मैं ऐसा करता हूं, इंटरेस्ट पहले ही जमा कर देता हूं और टैक्स पहले ही जमा कर देता हूं और रिटर्न बाद में फाइल कर दूंगा। तो भैया GST के अंदर ना अभी हमारे GST पोर्टल ने, फाइनेंस मिनिस्ट्री ने ऐसा कुछ नहीं दिया है। अगर आप टैक्स जमा करोगे तो आपको रिटर्न भी तभी जमा करनी पड़ेगी, क्योंकि जब तक आपकी रिटर्न जमा नहीं होती तो हम ये नहीं मानते कि आपने टैक्स जमा कर लिया। कोई व्यक्ति यहाँ पर ये कहे सर मैं टैक्स कैश लेजर में जमा कर देता हूं, तो आप मान लेना कि मेरे पे इंटरेस्ट ना लगे और मैं रिटर्न उन्नीस जून को फाइल कर दूंगा। भैया ऐसा नहीं होता, जब तक आपकी थ्री बी फाइल नहीं होती तब तक टैक्स गवर्नमेंट के खाते में डिपॉजिट नहीं माना जाता है। तो भैया ये दो डेट्स ध्यान रखना अप्रैल वालों के लिए। सर जो व्यक्ति कंपोजिशन स्कीम ले रखे हैं, कंपोजिशन स्कीम, भाई कंपोजिशन स्कीम की बात नहीं कर रहे, उनके लिए सीएमपी जीरो एट है। सर जिन लोगों ने क्यूआरएमपी स्कीम ले रखी है भाई अप्रैल के लिए उन्हें टेंशन लेनी नहीं है, क्योंकि अप्रैल के लिए उन्हें तो कोई रिटर्न फाइल करनी ही नहीं होती, ठीक है ना। क्यों नहीं रिटर्न फाइल करनी होती? क्योंकि उन्हें तो अप्रैल मई जून की इकट्ठी रिटर्न जानी होती है, उनका तो सिर्फ पीएमटी जीरो, ठीक है ना, पीएमटी जीरो सिक्स जाता है टैक्स पेमेंट के लिए। ये बात क्लियर हो गई? हाँ सर ये वाली बात क्लियर हो गई। अब सर हमें ना मार्च में भी बड़ा कंफ्यूजन आ रहा है, मार्च में क्लाइंट पूछ रहे हैं लेट फीस कैसे लगेगी। तो भैया हमने क्या करा है ना, यहाँ पर मार्च के लिए भी दे दिया है आपको और मई के लिए भी दे दिया है। तो अगर किसी ने अभी तक ये मैगजीन सब्सक्राइब नहीं कराई है, इस मैगजीन में आपको पूरी सारी चीज क्लियरिटी से समझ आ जाएगी। अगर किसी ने अभी तक मैगजीन सब्सक्राइब नहीं कराई है तो ये नंबर हमारे हैं स्क्रीन के ऊपर, आप इन पर व्हाट्सअप करके मैगजीन को सब्सक्राइब करा ले। सर फ्री में दे दो ना मैगजीन। भैया देखो करंट की मैगजीन तो फ्री में नहीं मिल सकती, पिछले साल की एक मैगजीन आपको सैंपल के तौर पे फ्री में दे देंगे। और अगर अब भी आपको डेट्स के ऊपर कोई कंफ्यूजन आ रहा हो तो इस संडे देखो भैया लॉकडाउन चल रहा है, सब लोग घर पे स्वस्थ होंगे, लेकिन फिर भी हमने इस संडे क्या करा है, वेबिनार रखा है शाम को चार बजे से सात बजे का, तेईस तारीख को। किस चीज का टॉपिक है, जो भी GST में चेंजेज हुए ना, डेट को लेकर, इंटरेस्ट को लेकर, लेट फीस को लेकर, इसमें आपके सारे सवालों के जवाब देंगे। कंपोजिशन क्या होता है, किसे कंपोजिशन लेना चाहिए, कंपोजिशन की रिटर्न कैसे जाती है, कैसे नाइन ए भरना है, कैसे G S T R four भरनी है, कैसे C M P zero eight भरना है। तो अगर आपको वेबिनार में रजिस्ट्रेशन कराना है तो इस नंबर पर बात करके वेबिनार में भी रजिस्ट्रेशन करा ले। ये बात आपको क्लियर हो गई होगी। तो मैगजीन भी सब्सक्राइब करा ले। भैया देखो लॉकडाउन का बहाना बनाकर ये मत कहो कि भाई हम पढ़ नहीं सकते, थोड़ा बहुत टाइम निकालो पढ़ाई के लिए। सर और क्या डेट है भैया, ये आपको पता है आईएफएफ की डेट, आईएफएफ की डेट भूल मत जाना, ठीक है ना। आईएफएफ की डेट मैं आपको बता दे रहा हूँ कि 28 मई डेट है। क्या है जी, 28 मई से बढ़ गई थी। और भैया टैक्स पेमेंट की डेट वैसे तो 25 मई है, वैसे तो क्या है 25 मई है, उस डेट में कोई चेंज नहीं हुआ है। लेकिन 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 अगर आप अपना टैक्स लेट भी जमा करोगे तो तुम्हारे ऊपर इंटरेस्ट नहीं लगेगा। यहाँ पर इंटरेस्ट में आपको रिलैक्सेशन दिया गया है। तो ये आपको समझ में आ गई होगी कि भाई थ्री बी की जो डेट्स है वो किस हिसाब से है, आपको इंटरेस्ट की नोटिफिकेशन के साथ और यहाँ पर लेट फीस की नोटिफिकेशन के साथ पढ़नी है। अगर आपने ये नहीं पढ़ी तो आपका नुकसान यहाँ पर हो सकता है। अगर किसी की मार्च की रिटर्न पेंडिंग है तो भैया उसकी रिटर्न्स को फाइल कर देना, क्योंकि अगर आपने उसे 20 मई तक फाइल नहीं करा, मैं किसकी बात कर रहा हूं, अप टू रुपीज फाइव करोड़ वालों की, जिनकी 5 करोड़ से ऊपर है उनकी तो डेट जा चुकी है, लेकिन जिनकी अप टू 5 करोड़ है एक बार चेक कर लेना भैया। अगर आपने थ्री बी अभी तक फाइल नहीं करी है, 20 मई तक फाइल कर देना, नहीं तो उसके ऊपर इंटरेस्ट लगेगा। अभी भी इंटरेस्ट लग रहा है, अभी भी इंटरेस्ट लग रहा है। कितने परसेंट का लग रहा है, 9% का लग रहा है। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना, और आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ही दिया होगा। और हमने क्या करा है ना, अपनी नॉलेज के लिए ना छोटे छोटे कोर्स अपने क्लास प्लस के ऐप पर डाले हुए, प्ले स्टोर से आप डाउनलोड कर सकते हैं हमारा KJ Classes का ऐप, और मैगजीन के और वेबिनार के लिए यहाँ पर संपर्क कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद करता हूँ। Thank you for watching.